हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको अपने चैनल Gardeji Information में। दोस्तों, अगर आप एक ड्राइवर हैं और खुद के लिए अगर आप कोई कॉमर्शियल वाहन प्लान करते हैं, यानी माल ढुलाई के लिए अगर आप लोडिंग वाहन खरीदने का प्लान बनाते हैं, तो सबसे पहले आपके माइंड में आता है टाटा का छोटा हाथी यानी टाटा एस। पहले हमें टाटा एस केवल डीजल में ही मिलता था, लेकिन जब से BS6 engine आया है तब से आपको पेट्रोल और सीएनजी में भी टाटा एस उपलब्ध मिलता है। सीएनजी स्टेशन हर जगह अवेलेबल नहीं होते, केवल बड़े शहरों में कहीं कहीं पर अवेलेबल होते हैं, तो सीएनजी का इतना नहीं है। लेकिन पेट्रोल और डीजल में से सबसे ज़्यादा कंपेरिजन किया जाता है कि पेट्रोल लें या फिर डीजल। पेट्रोल की कीमतें रेगुलर बढ़ रही हैं तो हम सोचते हैं कि डीजल ले लें, और डीजल का मेंटेनेंस ज़्यादा होता है तो हम सोचते हैं पेट्रोल ले लें। तो आज हम इसी कन्फ्यूजन को दूर करेंगे कि कौन सा बेटर है और कौन से में फीचर ज़्यादा है, कौन सा माल ज़्यादा ढोएगा या फिर इसकी कीमत में क्या फ़र्क है। तो आप वीडियो एंड तक बने रहिए, हम आपको सही डिटेल में बताएंगे कि कौन सा बेटर है। बाहर से देखने में आप देख सकते हैं टाटा एस गोल्ड में कोई किसी प्रकार का डिफरेंट नहीं है, चाहे आप पेट्रोल देख लीजिए या फिर डीजल। ये यहाँ पे दोनों खड़े हैं तो आप इनमें कोई कंपेरिजन नहीं कर सकते ये कौन सा डीजल है पेट्रोल है, दोनों ही सेम है। और अगर हम साइड प्रोफाइल में देखें तो आप ये नीचे देख सकते हैं, पेट्रोल में आपको डेफ यानी यूरिया टैंक देखने को नहीं मिलेगा, जो कि डीजल में आपको साइड में बैटरी के पास देखने को मिलेगा। बिल्कुल पेलोड सेम है, इनमें जो है इनकी साइज सेम है, केवल अगर मोटा मोटी अगर हम डिफरेंट देखते हैं इसकी प्राइस और इसके इंजन में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। टाटा एस गोल्ड के डीजल और पेट्रोल का अगर हम पावर और परफॉर्मेंस का कंपैरिजन करें तो अगर आप tata ace gold diesel लेते हैं तो इसमें आपको 20 एचपी का इंजन मिलता है जो 45 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। इंजन कैपेसिटी की बात करें तो इसमें आपको 700 सीसी का इंजन मिलता है और पेलोड इसमें साढ़े सात सौ के जी तक का आप भर सकते हैं। हालांकि इसमें आप ज़्यादा डाल सकते हैं, हज़ार के जी तक का आप माल लोड कर सकते हैं, लेकिन जो सरकारी जो मानक है उसके हिसाब से जो पास है वो साढ़े सात सौ के जी तक का ही है कंपनी द्वारा। और व्हील बेस की बात करें तो इसमें आपको इक्कीस सौ मिलीमीटर का व्हील बेस मिलेगा। टाटा एस गोल्ड अगर आप पेट्रोल लेते हैं तो इसमें आपको 30 एचपी का इंजन मिलता है जो 55 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है और इसमें आपको छह सौ चौरानवे सीसी का इंजन मिलेगा। इसमें भी आप साढ़े सात सौ के जी तक का माल लोड कर सकते हैं और इसमें भी व्हील बेस है जो इक्कीस सौ एम एम का है। दोनों की अगर लोड बॉडी की बात करें तो दोनों की लोड बॉडी सेम है। डाला की जो लंबाई है सात फीट दो इंच, चौड़ाई चार फीट नाइन इंच है और इस डाला की जो हाइट है एक फीट की है। और दोनों में जो टायर है वो भी दोनों सेम है, एक सौ पैंतालीस आर बारह का दोनों में टायर आता है। जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भी दोनों में सेम है, एक सौ साठ मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस है। टाटा एस गोल्ड डीजल हो या पेट्रोल, दोनों में आपको डिजिटल क्लस्टर मीटर देखने को मिलेगा और दोनों में ही आपको गियर शिफ्ट एडवाइजर देखने को मिलेगा जो कि एक बेटर ऑप्शन है। और इसमें दोनों में ही आपको यूएसबी चार्जर का भी ऑप्शन है और आपको टाटा एस पेट्रोल में इको स्विच देखने को मिलेगा जिससे बेटर फ्यूल एफिशिएंसी आपको देखने को मिलेगी, आप माइलेज अच्छा बढ़ा सकते हैं। और आपको डीजल में 10 लीटर का यूरिया टैंक मिलेगा जो डेफ बैटरी के पास लगा हुआ है, जिसमें आपको पेट्रोल में ये देखने को नहीं मिलेगा। चलिए अब देखते हैं टाटा एस गोल्ड डीजल और पेट्रोल की प्राइस में कितना डिफरेंट है। अगर आप टाटा एस गोल्ड डीजल लेते हैं तो उसकी एक्स शोरूम कीमत है पाँच लाख अड़तालीस हज़ार चार सौ, आर टी यू के लगभग लगते हैं इकहत्तर हज़ार रुपये। वहीं अगर आप टाटा एस गोल्ड पेट्रोल लेते हैं तो उसकी एक्स शोरूम कीमत है चार लाख साठ हज़ार चार सौ और आर टी यू के लगते हैं साठ हज़ार रुपये। तो आप ये देख सकते हैं इसका आर टी यू का भी ज़्यादा लगा है और एक्स शोरूम कीमत भी ज़्यादा लगी है। तो इसमें टोटल कुल मिलाकर लगभग एक लाख रुपये का डिफरेंट आएगा। अगर आप टाटा एस गोल्ड पेट्रोल लेते हैं तो डीजल के बजाय एक लाख रुपये सस्ता पड़ेगा। तो इस हिसाब से अगर आप फाइनेंस भी कराते हैं तो आपको एक लाख रुपये का कम फाइनेंस करवाना पड़ेगा, तो आपको ब्याज भी कम देना पड़ेगा। तो इस हिसाब से पेट्रोल थोड़ा सस्ता पड़ेगा। Tata Ace Gold BS6 diesel और पेट्रोल के माइलेज का कंपैरिजन करें तो इनमें कोई ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। कस्टमर फीडबैक के आधार पर पेट्रोल का अगर हम माइलेज की बात करें तो लगभग ये 18 से लेकर 20 तक का माइलेज देता है लोड होने के बाद, और डीजल की अगर हम बात करें तो ये भी लगभग 18 से लेकर 21 तक का माइलेज देता है। तो इसमें कोई माइलेज में कोई ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। हालांकि अलग अलग रास्तों के हिसाब से, अलग अलग चलाने के हिसाब से थोड़ा बहुत इनमें डिफरेंट आ सकता है। कहीं ज़्यादा माइलेज होता है तो कहीं कम माइलेज भी देते हैं। जैसे अगर आप मार्केट में चलाते हैं या फिर उबड़ खाबड़ रास्तों में चलाते हैं तो फिर आपका जो है दोनों ही माइलेज कम देंगे, और अगर आप हाईवे पर चलाते हैं तो फिर आप माइलेज ज़्यादा निकाल सकते हैं। तो माइलेज में इनमें कोई ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। अब अगर हम इनके मेंटेनेंस के बारे में बात करें तो आपको पता है कि डीजल गाड़ी में हमें हमेशा मेंटेनेंस ज़्यादा आता है, क्योंकि इसका जो इंजन होता है उसमें अलग पार्ट्स लगते हैं तो वो महंगा तैयार होता है, तो उसमें ऑयल फिल्टर वगैरह भी वो महंगे आते हैं। और पेट्रोल गाड़ी डीजल गाड़ी के बजाय मेंटेनेंस कम करती है, इसमें जो पार्ट्स आते हैं वो थोड़े सस्ते आते हैं और मेंटेनेंस आता भी कम है और बिल्कुल ही साइलेंटली स्मूथली चलती है। तो पेट्रोल गाड़ी मेंटेनेंस के मामले में ज़्यादा बेटर है। Tata Ace gold diesel और पेट्रोल का अगर हम सामान्य कंपैरिजन करें तो लगभग दोनों में सेम है। सस्पेंशन की अगर हम बात करें तो दोनों में फ्रंट में आपको पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग मिलेंगे, रियर में सेमी इलेक्ट्रिकल लीफ स्प्रिंग मिलेंगे। टायर दोनों के सेम है। व्हील डायमेंशन की अगर बात करें तो वो भी दोनों में सेम है। और फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो आपको डीजल में तीस लीटर की मिलेगी, वहीं आपको पेट्रोल में छब्बीस लीटर की मिलेगी। परफॉर्मेंस की बात करें तो आपको पेट्रोल में तीस परसेंट की ग्रेडिबिलिटी मिलेगी, यानी जो चढ़ान की क्षमता है वो थोड़ी ज़्यादा मिलेगी, और आप डीजल में सत्ताईस पॉइंट पाँच परसेंट की ग्रेडिबिलिटी मिलेगी। हालांकि ज़्यादा कोई डिफरेंट नहीं कह सकते। और हाइट और वगैरह वो सब आपको सेम मिलेंगे। Tata Ace gold petrol और डीजल की टॉप स्पीड दोनों की ही समान है, सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। Tata Ace gold petrol में आपको पांच स्पीड मैनुअल गियर मिलेंगे, वहीं आपको डीजल में चार स्पीड मैनुअल गियर मिलेंगे। अब हमें यह देखना है कि हमें पेट्रोल लेना है या डीजल लेना है, तो उसमें आपको सबसे पहले अपनी ज़रूरत समझनी होगी कि हमें किस काम में लेना है, कौन सा माल ढुलाई करना है, कैसे रास्ते पे चलाना है, मार्केट में चलाना है, हाईवे पे चलाना है, उबड़ खाबड़, उस हिसाब से आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से ले सकते हैं। उसके बाद अगर हम मैं अगर आपको सजेस्ट करना चाहूँ तो आप इस समय पेट्रोल ले सकते हैं, क्योंकि पेट्रोल एक लाख रुपए पूरा सस्ता पड़ता है, उसमें आपको मेंटेनेंस कम आएगा और आपको परफॉर्मेंस उसमें अच्छी मिलेगी, आपको साइलेंटली आप ज़्यादा कार्य क्षमता के साथ उसमें काम कर सकते हैं, लंबे समय तक आप काम कर सकते हैं, क्योंकि वो इतनी आवाज़ नहीं करेगा और प्रदूषण भी नहीं करेगा। और कब पता सरकार की कौन सी पॉलिसी चेंज हो जाए तो डीजल गाड़ी बंद हो जाए। तो मेरे ख्याल से पेट्रोल ज़्यादा बेटर है, क्योंकि एक लाख रुपये सस्ती है, जिसे अगर आप फाइनेंस करवाते हैं तो लाख रुपये का आपको ब्याज भी कम देना पड़ेगा। उसके बाद अगर हम ये देखते हैं कि पेट्रोल तो महंगा है, डीजल सस्ता है, तो उसकी जो खानापूर्ति है वो उसमें मेंटेनेंस में कर देगा, क्योंकि डीजल गाड़ी में मेंटेनेंस ज़्यादा आता है, वहीं पेट्रोल में कम आता है, तो उसमें आठ से दस रुपये का जो डिफरेंट है वो वहाँ पे निकल जाएगा। उसके बाद पेट्रोल गाड़ी चलने में ज़्यादा अच्छी है, ईजी है, उससे आप ज़्यादा अच्छी कार्य क्षमता के साथ काम कर सकते हैं और ज़्यादा लंबे समय तक आप काम कर सकते हैं और अच्छी परफॉर्मेंस देगा। तो मेरे ख्याल से पेट्रोल ज़्यादा बेटर है। उसके बाद आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से ले सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस चैनल पर अब आपको रेगुलर वीडियो मिलती रहेगी। गाड़ियों और फाइनेंस से जुड़ी हर प्रकार की जानकारी और लेटेस्ट ऑफर के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करते हैं तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए।